हेलो बच्चों, तो देखिए आप प्रश्नावली 7.3 करनी है, जिसमें कि काफ़ी क्वेश्चन है 24, और 24 आज करने ही पड़ेंगे। थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी आपको कुछ दिनों। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अक्टूबर आ चुका है, हाफ आधा हो चुका है पूरा। तो अब आपको पता है कि आपके पास अक्टूबर आधा, नवंबर दिसंबर 2.5 महीने बचे हैं बस। अब 2.5 महीने में हमें पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। और सबसे बड़ी जो हमारी दिक्कत है ये 7वां चैप्टर है, ये इतना बड़ा है कि ये ख़त्म ही नहीं होता है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ रहा है, बड़ी वीडियो बनानी पड़ रही है, ज़्यादा करना पड़ रहा है काम एक दिन में। तो उसके लिए ये मत सोचो कि हम ज़्यादा कर रहे हैं तो कर नहीं पा रहे हैं, थक जा रहे हैं। तो अभी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बाद में आपको इसका फल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो जितनी जल्दी सिलेबस कंप्लीट हो उतना अच्छा है आप लोगों के लिए। तो कोशिश तो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये सिलेबस कब ख़त्म हो इससे कुछ नहीं कह सकते। बाकी मेन बात यह है कि हम जितना पढ़ रहे हैं उसको रिवीजन करें, और वीडियोज़ थोड़ी सी बड़ी रहेंगी आजकल, तो आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट करो और सीखो, उन्हें समझो, ठीक है। एक ही दिन में आपको एक प्रश्नावली मिल जा रही है तो आपके लिए तो अच्छा ही है फ़िलहाल। तो चलो देखते हैं फिर पहला क्वेश्चन, साइन स्क्वायर 2x plus 5। कल मैंने बताया था साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू कैसे निकालते हैं, इसका इंटीग्रेशन कैसे। कॉस 2x के तीन फॉर्मूले होते हैं, जिसमें एक होता है 2 cos square 2x minus 1 और होता है 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स। तो ये 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स से निकालना पड़ता है। तो करते हैं फिर, चलो। पहली चीज़, ये कुछ फॉर्मूले हैं, मैंने बताया था 11th वाली वीडियो देख लेना, ट्रिग्नोमेट्री की पहली वीडियो त्रिकोणमिति की डाली भी थी, सब कुछ दिया था आपके ग्रुप में, ऊपर जाकर देख सकते हो। वो फॉर्मूले सारे लिख लेना, हर एक फार्मूला आएगा यहाँ पर, मैं बता रहा हूँ जितने भी फॉर्मूले लिखाए हैं हर एक फार्मूला आएगा। एक भी ऐसा फार्मूला आपको नहीं मिलेगा लास्ट में जो आप कहोगे कि नहीं सर फार्मूला इसमें से नहीं आया। हर किसी का यूज होगा। मेन ये चार फार्मूले हैं, कहीं पर 2 साइन एक्स कॉस वाई दिखे तो उसकी जगह हम sine x plus y plus sine x minus y लिखेंगे। कहीं पर अगर 2 कॉस एक्स साइन वाई दिखे तो हम ये लिखेंगे, और कहीं 2 कॉस कॉस दिखे तो कॉस कॉस वाले ही लिखेंगे, और 2 साइन साइन लिखेंगे माइनस में तो cos x plus y minus cos x minus y लिखेंगे। लेकिन ये माइनस अगर हम हटाकर इधर भेजें तो ये माइनस का ये प्लस का हो जाएगा, यानी ये पहले आ सकता है। तो मैंने इसको भी अच्छे से बनाया है चौथे को, ये रहा 2 साइन एक्स साइन वाई दिखे कहीं अगर, तो माइनस इधर गया तो ये वाला प्लस हो गया, पहले आएगा, तो कॉस एक्स माइनस वाई पहले आया, फिर ये माइनस हो गया और ये बाद में आएगा, तो फिर देखो minus cos x plus y आया। यानी तीन तो ये हैं, चौथा वाला ये है नीचे वाला, ऊपर वाला छोड़कर इसको याद कर लेना, ठीक है, समझ गए ना। तो जरा देखते हैं फिर प्रश्नावली 7.3 बड़ी है लंबी है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो हमने क्या किया कि इसको निकालने के लिए cos 2x का ये सूत्र यूज किया, जिसमें साइन स्क्वायर एक्स निकाला तो इसको इधर भेजा, बट्टे में 2 आया, ये आया। अब x की जगह यहाँ 2x plus 5 है, बाकी ये रख दो यहाँ पर, तो 1 माइनस 2x, x की जगह ये रख दिया बट्टे 2। अब आपको पता ही है ये 2 को हम बाहर ले आए, एक्स 1 का होगा एक्स और कॉस का साइन होता है, ठीक है, समाकलन, हाँ इंटीग्रेशन साइन होता है, तो साइन ये आ जाएगा। फिर बट्टे में क्या होगा, इसके अंदर जो ये है इसका अवकलन होगा, डिफ्रेंसिएशन होगा, तो 2 ऐसा ही रहा, अंदर 2x का 1 हुआ और 5 का 0, तो अंदर 2 बचा, प्लस सी बाहर रख गया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या किया हमने, ये x रहने दिया, इसको अच्छे से, इसको 2 को अंदर ले गए 4 10 और यहाँ भी 4 हो गया। उसके बाद आप ये 2 को अंदर ले गए तो इसके साथ जाएगा और इसके साथ भी जाएगा 8 प्लस सी, ये आंसर आ गया। तो ऐसा क्वेश्चन है पहला, ठीक है। दूसरा question sine 3x cos 4x है। ये देखो अगर इसका 2 लगा देना तो 2 साइन x cos y जैसा बन जाएगा। ये कौन सा वाला बन जाएगा, 2 साइन x cos y, ये दिख रहा होगा आपको सूत्र पहला। तो इसको sine x plus y plus sine x minus y लिख सकते हैं। तो पहला काम हमने 2 से ऊपर मल्टीप्लाई और डिवाइड किया। अब हम इतने की जगह लिख सकते हैं sine x plus y plus sine x minus y, यानी पहले में से दूसरे को हटाया और पहले में दूसरे को जोड़ा, dx, ठीक है। ये खाली सूत्र है, इंटीग्रेशन नहीं हुआ है अभी। अब ये साइन 7x आया है, ये साइन माइनस एक्स आएगा और आपको पता है कि साइन माइनस एक्स जो होता है इसमें माइनस आगे आ जाता है और माइनस साइन एक्स होता है। हर किसी के साथ यही होता है, सिर्फ कॉस में अगर माइनस होता है अंदर तो ये गायब हो जाता है, कॉस में बाहर आता है। और कॉस का उल्टा सेक में भी अगर माइनस होता है तो ये भी गायब हो जाता है, सेक एक्स आएगा। लेकिन बचे हुए चार में हमेशा माइनस आगे आता है, तो हमने एक ही स्टेप में दो काम कर दिए हैं, तो माइनस साइन एक्स आगे लिख दिया है। आप चाहो तो दो स्टेप बना लेना। फिर साइन 7x का होगा माइनस कॉस एक्स होता है तो माइनस कॉस 7x, और फिर 7x का अवकलन होगा बट्टे में तो 7 आएगा। ऐसे साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होगा, माइनस और माइनस प्लस हो गया, ठीक है, इतना आ गया। 2 को अंदर ले आना चाहो तो अंदर ले आ सकते हो, यहाँ 14 यहाँ हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा। तो हम चाहें तो ये ले गए हैं और ये हमारा आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन तीसरा, अब यहाँ भी सेम काम, अगर 2 ले जाएँ तो शुरू के इतने हिस्से में बन जाएगा फॉर्मूला। तो हमने 2 से मल्टीप्लाई किया और 2 से डिवाइड किया। अब इतना हिस्सा जो है 2 cos x cos y का बना, जो कि यहीं से लिखे 2 cos x cos y, तीसरा formula cos x plus y plus cos x minus y। तो ये हमने लगाया यहाँ पर और इससे हमें मिला cos 6x cos minus 2x। ये ब्रैकेट में रहेगा, बाहर cos 6x पड़ा रहेगा। तो cos minus x मैंने कहा था cos में गायब हो जाता है, गायब हो गया। और साथ ही साथ हमने क्या किया, इस cos 6x से इसको भी मल्टीप्लाई किया, इसको भी, तो ये cos square 6x बचा, ये cos 2x cos 6x हो गया। फिर से दो दो से मल्टीप्लाई किया, ऊपर 2 आया, यहाँ भी यहाँ भी, और यहाँ डिवाइड किया तो यहाँ 2 और 2 4 हो गए। अब देखो ये तो वही फॉर्मूला बन गया जो अभी यहाँ पर लगाया था, ठीक है। ये 2 cos square x है, तो ये कहाँ से आएगा, cos 2x equal to 2 cos square x minus 1। यहाँ से आप 2 cos square x निकालोगे तो 1 इधर cos 2x plus 1 होता है, तो हमने यही लिखा cos 2x plus 1, x की जगह 6x है तो cos 2x कितना हो जाएगा, 6x रखोगे तो cos 12x plus 1, ये रख दिया शुरू में, और इतने की जगह वही formula cos x plus y plus cos x minus y, ठीक है।
आगे बढ़े, अभी तो खाली ये सॉल्व कर रहे हैं। cos 12x plus 1, ये cos 8x हो गया, ये cos minus 4x हो गया, माइनस क्या होगा गायब हो जाता है, इस चीज़ को गायब करके फिर हमने यहाँ पे लिख दिया है, ये रहा 4x। अब आप करो आसानी से, इसका cos का sin x होता है, फिर 12x का अवकलन करोगे बट्टे में 12 आएगा, x 1 का x होगा, cos 8x का sin 8x बट्टे 8x का 8, ऐसे cos 4x का sin 4x और बट्टे में 4x का अवकलन तो 4। फिर आप चाहो तो इस 4 से अंदर मल्टीप्लाई कर लो, सबके साथ चले जाएगा, ठीक है, तो सबके साथ ले गए हैं, ये रहा आंसर। समझ रहे हो ना? तो अच्छे क्वेश्चन है, ऐसे वैसे क्वेश्चन नहीं है ये, और एग्जाम में आएंगे तो आपको पता चलेगा। अगर साइन क्यूब पूछे तो क्या करो? अब मैंने ये पहले दिन ही सिखाया कि इसमें साइन 3x का सूत्र लगाओगे, 3 sine x minus 4 sine cube वाला, यहाँ से 4 साइन क्यूब एक्स का वैल्यू मान निकालोगे तो क्या होगा, ये चीज़ इधर ले आओ, 4 साइन क्यूब एक्स इधर ले आओ, ये ले आए, ये इधर ले गए, अब 4 भी बट्टे में चल जाएगा तो साइन क्यूब एक्स का ये आ गया फॉर्मूला। अब ये यहाँ पर ध्यान रखना कि एक्स की जगह ये 2x plus 1 है, तो हमने ये बड़ा सा रखा और x की जगह देखो 2x plus 1 रख दिया, बाकी वही रखा है। अब आप हल कर सकते हो, 3 ऐसे रहेगा, ये इसमें हमने 4 बाहर ले आए हैं, 3 ऐसे रहेगा, साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होता है, समाकलन इंटीग्रेशन में माइनस होता है, तो माइनस आगे पर और कॉस एक्स, फिर बट्टे में अंदर वाले का भी होगा 2x plus 1 का 2 हो जाएगा, ऐसे इधर भी माइनस आएगा तो प्लस कर दिया और कॉस में हो गया, फिर अंदर वाले का करोगे तो 3 ऐसे रहेगा, 2x का 2 हो गया तो 3 2 जा 6 प्लस सी। अब 4 को अंदर ले जाओ तो यहाँ भी और यहाँ भी, तो ये इस तरह से बन जाएगा और ये हमारा आंसर। एक तरीका। दूसरा तरीका क्यूब वाले का एक और होता है, जैसे उदाहरण में हमने एग्जाम्पल में किया था एक कॉस क्यूब एक्स वाला, वैसे एक दूसरा तरीका भी होता है इसका जो मैंने करा दिया है। इसमें आप साइन स्क्वायर एक्स और साइन के दो फॉर्म में तोड़ लो, फिर इसको 1 माइनस कॉस स्क्वायर कर लो और इसको ऐसे रहने दो, फिर इस कॉस इस 2x plus 1 को टी ले लो, ये देखो टी ले लिया तो इसका माइनस साइन 2x plus 1 हो जाएगा और फिर 2x plus 1 का 2 और dx dt। फिर हमें तो साइन 2x plus 1 dx चाहिए तो माइनस और 2 को इधर भेज दिया तो माइनस dt by 2। अब यहाँ रख दिया हमने वापस, यहाँ टी स्क्वायर हो जाएगा, इसकी जगह माइनस dt by 2, तो 1 minus t square minus dt by 2, minus 1 by 2 अंदर ले जाओ यहाँ से तो ये माइनस 1 बाई 2 इसके साथ ले जाओ तो टी स्क्वायर बाई 2 और प्लस का हो जाएगा। अब कर लो इसका माइनस टी बाई 2, इसका टी क्यूब बाई 3 होगा और नीचे 2 है पहले से तो 6 हो गया। अब टी की जगह वापस रख दो वही ऊपर जो लिया है कॉस 2x plus 1, यहाँ भी, यहाँ भी प्लस सी, ये हमारा आंसर। तो ऐसे करने हैं क्वेश्चन, इतना डरने वाली बात नहीं है, पर वीडियो बड़ा होगा ये मैं आप लोगों से कह रहा हूँ, क्यों वो होना ही है, क्योंकि आपको पता है कि इतने बड़े क्वेश्चन हैं, इतने ज़्यादा क्वेश्चन हैं, कि अगर हम आराम आराम से करेंगे ना 4 4 5 5 रोज़ के, तो भैया 4-5 साल लग जाएंगे ख़त्म होने में। तो हमें तो करना इसी साल है, तो इसलिए वीडियो बड़े बनाने पड़ रहे हैं, नोट्स भी देखो बनाने पड़ रहे हैं, मेहनत लग रही है, ऐसा नहीं है, ठीक है। मुझे भी बहुत मेहनत करनी पड़ रही है। अब एक दिन में 24 क्वेश्चन जब मैं बना रहा हूँ, उसके बाद इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, फिर डाल रहा हूँ, फिर भेज रहा हूँ, तो सोचो कि मेहनत तो मुझे भी लगी रही होगी और आप लोगों को भी करनी ही पड़ेगी, क्योंकि पढ़ना आप ही नहीं है, नहीं तो मेरी सारी मेहनत बर्बाद गई, ठीक है। तो इसलिए पढ़ो ध्यान से, जहाँ समझ में ना आए पूछो, ये मैं पहले से कहता आ रहा हूँ, आज भी कह रहा हूँ, ठीक है। अगला है, अगर दोनों क्यूब में दे दिया हूँ तो क्या करें, तो हमने क्या किया, इसके टुकड़े किए साइन स्क्वायर और साइन एक्स, और फिर साइन स्क्वायर का एक 1 माइनस कॉस स्क्वायर कर दिया। अब देखो अगर कॉस एक्स को टी लोगे ना तो इन दो की जगह तो टी आ जाएगा, और साइन एक्स डी एक्स जो होगा वो डी टी बन जाएगा। बनाना तो ऐसे दिमाग लगाना है। कॉस एक्स को टी लिया, minus sine x d x d t, sine x d t x minus d t, तो यहाँ टी रख दिया, यहाँ टी रख दिया, ये रहा, और इस और इसकी जगह माइनस डी टी आ गया। माइनस को भी अंदर ले गया और टी क्यूब को भी अंदर ले गया। पहले के साथ ले गए तो माइनस टी क्यूब, इसके साथ ले गए तो माइनस माइनस प्लस, और टी की पावर 3 और 2 जुड़ जाएंगे। कई बार गलती करते हैं, यहाँ पे 6 लिख देते हैं, ये जुड़ेंगे पावर, ठीक है, तो 5 होगा। फिर टी क्यूब का तो T4/4 हो जाएगा, T5 का एक पावर जुड़ गई और बट्टे में 6 प्लस सी। अब वापस टी की जगह रख दो वैल्यू, यही कॉस एक्स, तो ये माइनस कॉस की पावर 4x बट्टे 4 प्लस कॉस की पावर 6x बट्टे 6 प्लस सी, ठीक है। अगला ये रहा सिक्स्थ, सेम ही वही क्वेश्चन, 2 से ऊपर मल्टीप्लाई डिवाइड, ये बन गया formula 2 sine x sine y, ये मैंने लिखा है फॉर्मूला, इसका सूत्र ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें लगाई वैल्यू तो ये ऐसा आया, ये कॉस माइनस एक्स में कॉस गायब माइनस गायब हो जाता है, ये रहा। फिर उसके बाद ये आ गया, इसके अंदर मल्टीप्लाई किया, यहाँ भी यहाँ भी, तो ऐसा और ऐसा रहा। फिर से हमको पता है कि 2 2 से करना पड़ेगा, यहाँ भी 2 से, यहाँ भी 2 से किया ऊपर और नीचे भी किया तो 4 हो गया। अब ध्यान दो, ये तो बन गया 2 कॉस एक्स साइन वाई, ये रहा इसका फॉर्मूला, और ये क्या बन गया 2 cos sine x cos x जैसा, दोनों में एक्स एक जैसा है, तो 2 साइन एक्स कॉस एक्स एक साइन 2x का एक ही फॉर्मूला होता है, ये रहा। तो इसमें आपको बड़ा काम नहीं करना है, इसमें डायरेक्ट आप क्या कर दोगे, 2 साइन एक्स कॉस एक्स का कॉस 2x, x क्या है 3x, cos 6x मतलब साइन 6x हो जाएगा, ये नीचे वाला लगा इसमें, और ऊपर वाले इस वाले में इतने पोर्शन में ये बड़ा वाला लगा, पहला वाला ये रहा, ठीक है। तो उससे हुआ क्या, ये ऐसा आया, ये ऐसा आ गया, ये साइन माइनस 2x आया होगा, फिर माइनस बाहर आ जाता है तो वो इसको प्लस बना देता है, तो हमने एक स्टेप में किया है, ये ध्यान रखना, ठीक है। आप चाहो तो एक स्टेप बढ़ा लेना कॉपी में। साइन 4x का माइनस 4x हो जाएगा कॉस, और बट्टे में 4x का 4, ऐसे इधर ये भी माइनस हो जाएगा, बट्टे में 2x का 2, इधर माइनस होगा तो ये प्लस कर देगा, कॉस 6x बट्टे 6x का 6। चाहो तो 4 से अंदर मल्टीप्लाई कर लो, नहीं तो आंसर लिख दो, काफ़ी है, ठीक है।
ये इतना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये थोड़ा छोटा है, 2 से ऊपर मल्टीप्लाई नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये फॉर्मूला बन गया 2 sin x sin y का, यही फॉर्मूला जो इधर लगाया था कॉस वाला, ये हो गया, लगा दिया, ये ऐसा आया, फिर माइनस गायब हो जाता है इधर, ये ऐसा आया, इसका हो जाएगा साइन 4x बट्टे 4, कॉस का हो जाएगा साइन 12x बट्टे 12, एक्स है, हाँ यहाँ दिख नहीं रहा होगा, लिखा नहीं है, 12x है। ऐसे हमारा आंसर। चाहो तो 2 से अंदर कर लो मल्टीप्लाई, नहीं तो इतना भी काफ़ी है। ठीक है, अगले में बढ़ते हैं, ये आ गया। अब यहाँ पर एक चीज़ समझना, साइन 2x के 3 का एक formula 2 sine x cos x होता है, और मैंने बताया था अगर यहाँ पर 2x की जगह x हो तो यहाँ x बट्टे 2 कॉस x बट्टे 2 होता है। साइन एक्स का ये फॉर्मूला याद रखना। कॉस एक्स के 3 फॉर्मूले होते हैं जो कि आपके सामने दिख रहे होंगे। कॉस 2x के होते हैं फिलहाल, वो कॉस एक्स के भी बना सकते हो। अगर 2x होता तो यहाँ x बट्टे 2 की जगह x होता, और x है तो यहाँ पर हमने x बट्टे 2 x बट्टे 2 कर दिया है। 3 होते हैं cos square x by 2 minus sine square x by 2, और एक होता है 2 cos square x by 2 minus 1 और 1 minus 2 sine square x by 2। सबका यूज बताऊंगा। ये 2 cos square x by 2 minus 1 और 1 minus 2 sine square x by 2 कहाँ पर आएगा, जहाँ कॉस के साथ में 1 प्लस में हो या 1 माइनस कॉस एक्स हो, तो वहाँ पर आपको इन कॉस एक्स की जगह पर शुरू के 2 लगाने पड़ेंगे। ठीक है, समझ में आया। ये वाला कहाँ लगाना पड़ेगा, जहाँ कॉस एक्स अकेला हो, अगर जरूरत पड़ रही है तो ये 2 नहीं लगेंगे, वहाँ ये लगेगा। ठीक है, समझ में आ गया। और ये साइन एक्स का फॉर्मूला कहाँ लगेगा, जो 2 sine x cos sine x by 2 cos x by 2 होता है, ये वहाँ लगेगा जहाँ पर अगर ऊपर इनमें से कोई लगा है और ये साइन एक्स कहीं खाली फालतू पड़ा है, तो इसको भी आधा, इनको आधा फॉर्मूला, जैसे देखो ये कॉस एक्स है, इसको आपने हाफ एंगल में बदल दिया, अब उसके बट्टे में साइन एक्स दिया था तो उसको ही बदलना पड़ेगा, तो उसको बदलने के लिए वहाँ पर हमें लगाएंगे, जहाँ पर ये लगेंगे ऊपर वाले वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी तो उसको लगाएंगे। ठीक है, तो आप देख रहे हो 1 माइनस कॉस एक्स 1 प्लस। अब देखो ऊपर वाले कॉस एक्स में क्या लगाओगे, अगर आप पहला वाला लगाते हो तो माइनस साइन यहाँ है तो ये अंदर जाएगा तो ये प्लस बन जाएगा, फिर नहीं कटेगा। अगर ये लगाते हो तो पहले वाले में कट जाएगा 1 1, तो फर्स्ट में ये लगाएंगे और दूसरे में ये वाला नीचे वाला लगाएंगे ताकि वो कट जाए। तो देखो कैसे ये लगाया, ठीक है। अब ये ब्रैकेट जैसे हटेगा माइनस, तो माइनस का हो जाएगा ये प्लस का, ये कट गए और नीचे ये और ये तो ऐसे कट जा रहे हैं, तो बचा क्या, सिर्फ एक 2 sine square x by 2 बचा ऊपर और नीचे 2 cos square x by 2, ये रहा, 2 2 भी कट गया। अब साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर होता है tan square x by 2। अब मैंने बताया था टेन स्क्वायर एक्स का कोई फार्मूला नहीं होता, पिछले वीडियो में भी बताया था और उससे पिछले में भी बताया था। तो इसका फार्मूला होता है सब sec square x minus 1, x by 2 है तो x by 2 लिया, जो कि त्रिकोणमिति की के शुरुआती फॉर्मूले होते हैं, sine square x plus cos square x equal to 1 वाला, दूसरा 1 plus tan square x equal to sec square x वाला, और तीसरा 1 plus cosec square x equal to cot square x। वो तीन में से ही लगाया है हमने दूसरा वाला ये। अब सेक स्क्वायर एक्स का तो होता है सिर्फ दे टेन एक्स, तो इसका टेन एक्स बाई 2 होगा, फिर एक्स बाई 2 का करोगे तो एक्स का 1 तो 1 बाई 2 बट्टे में रहा, माइनस 1 का एक्स हो गया प्लस सी, तो ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, ऐसे चाहो तो ये 2 ऊपर आ जाएगा, तो 2 tan x by 2 minus x plus c equal to answer. ठीक है, सोच लो 8 ही क्वेश्चन हुए हैं, 24 करने हैं अभी, और वीडियो हो चुकी है 15 मिनट की, तो 45 मिनट कम से कम। देखते हैं, वैसे इतना टाइम लगेगा नहीं। तो अब देख लो ये कॉस एक्स अकेला है, मैंने बताया था ना जब अकेला होगा तो ऊपर वाला लगेगा, लग गया, और नीचे 1 प्लस में है कॉस एक्स, तो कॉस एक्स की जगह ऐसा लगाओ कि 1 कट जाए, ये लगाया देखो 1 कट गया। बताया था ना, जो चीज़ें बताई गई है ना वो फालतू नहीं है, याद रखना। तो ये बचा हुआ लिख दिया। फिर ऊपर देखो इसको हम एक बार इसके साथ और एक बार इसके साथ भेज देते हैं, दोनों के साथ। 2 को बाहर ले लिया है, यहाँ ये कट गया 1 आया, यहाँ साइन बट्टे कॉस 10 आया। फिर से आपको पता है टेन स्क्वायर का फॉर्मूला नहीं होता, तो वही sec square x by 2 minus 1, bracket हटेगा तो ये अंदर प्लस हो जाएगा और ये 1 और 1 2 हो जाएगा, हर समय कटे जरूरी नहीं है। ठीक है, ये आया। फिर हमने 2 को या निकाला इसका, अब किया हमने यहाँ से समाकलन, 2 का 2x sec square का टेन एक्स बाई 2 और एक्स बाई 2 का 1 बाई 2 बट्टे प्लस सी। फिर इस 2 को अंदर ले गए तो इसके साथ कट गया, इसके साथ भी कट गया, तो 2 हट गया हर जगह से, तो बचे हुए ये आंसर। ठीक है, तो ऐसे आएगा। अगला 10वां, साइन की पावर 4x। एक ही तरीका है, साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर लिखते हैं, और साइन स्क्वायर एक्स आपको पता है ऐसे निकालते हैं हम, ये वाला साइन स्क्वायर एक्स जिसकी वैल्यू होती है 1 माइनस कॉस 2x बट्टे 2, रख दिया, स्क्वायर स्क्वायर ही रहा। अब स्क्वायर खोला, ए माइनस बी का whole square, a square b square minus 2ab और नीचे 2 का स्क्वायर 4, 4 को बाहर ले आए। अब दोबारा कॉस स्क्वायर 2x लगा, यही सेम, मतलब ये साइन स्क्वायर है ना, ये कॉस स्क्वायर का नीचे बनाया है, कॉस 2x के इससे निकालते हैं हम। अब यहाँ पे x की जगह क्या है, 2x है, तो यहाँ 2x रखोगे तो x की जगह 4x हो जाएगा, तो cos 4x plus 1 by 2 ये लिख दिया, बाकी सेम रहा। फिर सीधे किया 1 का x का मतलब 1 का x और 1 बाई 2 ये 2 को बाहर ले लिया है। फिर यहाँ cos 4x का साइन 4x बट्टे 4x का 4, 1 का x, और यहाँ 2 ऐसा ही रहा, cos 2x का साइन 2x बट्टे 2x का 2।
सब चीज़ सेम वैसी है, कुछ भी अलग नहीं है। फिर इस 2 को अंदर ले गए इसके साथ और वहाँ एक्स के साथ, ये रहा। फिर उसके बाद एक्स और x by 2 LCM लोगे 3x by 2 आ जाएगा, जुड़ेगा तो, और बाकी वैसा ही रहा। फिर इस 4 को अंदर ले गए इसके साथ भी, इसके साथ भी, इसके साथ भी, ये प्लस सी तो रहता ही है आंसर। तो यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब आते हैं 11वें क्वेश्चन में। तो 11वां क्वेश्चन क्या है, कॉस की पावर 4 वाला, वहाँ ऊपर था साइन की पावर 4 वाला, तो ये भी सेम कॉस स्क्वायर का होल स्क्वायर कर दो, और ये कॉस 2x बराबर ये होता है, जिससे कॉस स्क्वायर एक्स ये निकलता है, और आपको पता है यहाँ एक्स की जगह 2x है, यहाँ 2x रखोगे तो 4x हो जाएगा, ये रख दिया हमने यहाँ, बस 4x हो गया। फिर यहाँ पे ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, a square b square 2ab, और फिर हमने इसको बाहर लाए 1/4, और फिर से आप देखो कॉस स्क्वायर 4x है, वही ऊपर वाला फॉर्मूला लगाएगा, बाई एक्स की जगह 4x है तो कॉस 2x की जगह 8x हो जाएगा, ये रहा, ये रख दिया है हमने, ठीक है, इतना, बाकी 1 ये सब वैसा ही है। फिर लगाया फॉर्मूला तो 1/4 ऐसा ही रहा, यहाँ 1/2 बाहर आ गया, कॉस 8x का साइन 8x बट्टे 8x का 8, और 1 का x हो गया, यहाँ भी 1 का x हो गया, 2 ऐसा ही रहा, कॉस 4x का साइन 4x बट्टे 4x का 4 प्लस सी। उसके बाद ये 2 अंदर ले गए इसके साथ, इसके साथ, दोनों के साथ, और बाकी ऐसा ही रहा। फिर आप देख रहे हो कि ये दोनों 3x by 2 बनेगा, और ये 4 अंदर जाएगा तो नीचे 2 से होगा तो 3x by 8 हो जाएगा, और बाकी इसके साथ भी गया ये 4 और इसके साथ भी गया ये, और सी तो बाहर है अलग से, ये आंसर आया। तो ऐसे करना है, एक जैसे क्वेश्चन एक साथ दिए गए हैं, समझ गए ना। अब ये रहा, अब ध्यान दो, नीचे 1 प्लस कॉस एक्स, फिर से आपको पता है कॉस एक्स की जगह ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा जिसमें 1 1 कट जाए। अब मैंने कहा था ना जब नीचे कॉस वाला आप उसको आधे में बदल रहे हो तो ऊपर भी कहीं साइन दिखेगा तो उसको भी आधे में बदलना पड़ेगा। साइन एक्स का एक ही होता है फॉर्मूला, और पूरे का होल स्क्वायर है, बाहर लगा दिया। फिर 2 का square sine square cos square, सबका स्क्वायर हुआ, और नीचे सिर्फ ये बचा है। अब देखो 2 से ये कटेगा 2 जा, एक कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कटेगा तो 2 sine square x by 2 बचेगा बस, तो 2 sine square x by 2 बचा बस। अब आपको फिर से पता है साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला हम ऐसे निकालते थे, तो यहाँ 2 को भी यहीं रहने दिया तो 1 माइनस कॉस एक्स आया, तो हमने यहाँ 1 माइनस कॉस एक्स रख दिया पूरे की जगह। 1 का होता है एक्स, कॉस एक्स का होता है sine x plus c answer. देखो हर एक चीज़ लिखी गई है, कुछ भी छोड़ा नहीं गया है, ठीक है। अगला देखते हैं, ये रहा। तो इसमें आप देख रहे होंगे कि ऊपर cos 2x cos 2 alpha है, तो यहाँ पर हमने 2 कॉस कॉस ही के रूप में लिया है। देखो ये cos 2x है, नीचे cos x है, तो cos को cos में बदल रहे हैं, cos 2 alpha है, cos alpha है नीचे, तो ऊपर वालों को बदल दे रहे हैं। ये लगाया, ये लगाया, ये ब्रैकेट हटाया तो ये प्लस हो गया, जिसके कारण ये 1 1 कट गए और सिर्फ ये हिस्सा बचा, कौन सा, ये दोनों, तो इनमें से 2 कॉमन ले लिया, ये रहा। अब देख रहे होगे a square minus b square है, तो a plus b a minus b आएगा, जिसके कारण a minus b a minus b ये कट गए ऊपर नीचे के, 2 को बाहर लिखा है हमने, और cos x का हो जाएगा साइन एक्स, कॉस अल्फा, ध्यान रखना आप x के उसमें कर रहे हो, कॉस अल्फा क्या है, अचर है यानी कांस्टेंट है, ये बाहर रहेगा, अंदर 1 बचेगा, 1 का होता है x, तो ऐसे आंसर आएगा। यहाँ पर गलती होती है अधिकतर, मैक्सिमम अधिक से अधिक बच्चे यहीं पे गलती करते हैं, समझ गए ना। तो ये रहा। आगे बढ़ते हैं 14वें क्वेश्चन पे। देखो मैं अलग तरीका अपना रहा था, मैंने सही किया था, ध्यान दो, ये सही किया था, फिर काट दिया और फिर दोबारा लिखा, ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही थी आज सुबह, ठीक है। तो देखते हैं, ये रहा क्वेश्चन। क्या करेंगे, देखो साइन 2x का एक ही फॉर्मूला होता है, 2 sin x cos x, यहाँ रखेंगे। और एक चीज़ और ना, इसका कि 1 लिखा है, 1 की जगह हम चाहें तो लिख सकते हैं कि sine square x plus cos square x, क्योंकि इसका मान भी 1 होता है, समझ रहे हो ना। तो हमने दो काम किए, इंपॉर्टेंट है। एक काम किया, इस 1 की जगह हमने ये लिख दिया और एक साइन 2x की जगह 2 sin x cos x लिख दिया। फ़ायदा क्या हुआ इसको लिखने से? फ़ायदा ये हुआ कि नीचे वाला पूरा हिस्सा देखो, ये a plus B का होल स्क्वायर बन गया है, sine x plus cos x का होल स्क्वायर बन गया। तो ये ऐसा लिखना पड़ा, तब हमने ये लिखा। अब आसान है, कैसे, इसको टी लो नीचे वाले को, तो ऊपर वाला dx dt बन जा रहा है, साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine dx dt, इतने की जगह dt और इसकी जगह टी, तो dt रखा और नीचे इसकी जगह टी रखा तो टी स्क्वायर। अब आपको पता है टी स्क्वायर को ऊपर लाएंगे टी की पावर -2, फिर +1 और -2 +1, हल करने के बाद आएगा -1/t, मैंने डायरेक्ट लिखा है, प्लस सी, और फिर टी की जगह ये रख दो वापस, ये रहा प्लस सी, ये आंसर। समझ में आया? तो ऐसा क्वेश्चन है ये, आसान है, बस थोड़ा सा शुरुआत में आपको दो जगह पे चेंज करना है। अगला क्वेश्चन 10 क्यूब है, इसको फिर से 10 और 10 स्क्वायर में बदलेंगे। एक 10 स्क्वायर को हम फॉर्मूला लगा के सेक में ले आएंगे। अब कुछ भी नहीं है इसमें करने लायक, क्यों नहीं है? क्योंकि आप सेक 2x को अगर टी लोगे तो सेक का सेक एक्स 10x होता है और 2x का 2 dx बराबर dt। आपको चाहिए sec x tan x dx, तो 2 को उधर भेज दिया dt/2। अब इसकी जगह तो टी रखोगे, टी स्क्वायर -1, और tan x sec x dx की जगह dt/2, तो ये रहा। 2 को हम बाहर ले आए, टी स्क्वायर का t cube by 3, 1 का टी प्लस सी। अब टी की जगह रख दिया सेक 2x, ये और ये हमारा आंसर। बस इतना सा है, बस हल्का सा आपको हिंट चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो बन जाएंगे। 14 कर लिए हैं, 10 क्वेश्चन हैं और करने ही होंगे आज ही, ठीक है। ये लगभग 2-3 पेज बचे हैं, तो छोड़ नहीं सकते हम कुछ भी, समझ रहे हो ना। ऐसा मत सोचना कि अभी इतना इतना काम कर रहे हैं, सोचो जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे तो कितने घंटे बैठना पड़ेगा, एक दिन में 3-4 एक्सरसाइजें करनी पड़ेंगी। तो अभी से करोगे जब मेहनत तो तब तो एग्जाम में आपको लगेगा कि हाँ ये सब पढ़ा हुआ है और बस करना ही है, वहाँ कुछ भी नहीं लगेगा आपको टफ, समझ रहे हो ना। अगर यहीं पर हार मान लोगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता है।
समझ गए। तो इसलिए यहाँ तो छोड़ना ही नहीं है, समझो, यहाँ तो हमें स्पीड रखनी ही है चाहे कुछ हो जाए, वरना वहाँ परेशानी हो जाएगी एग्जाम में या बाद में। तो tan की पावर 4x को हमने tan square x tan square x लिखा, एक को सेक स्क्वायर एक्स माइनस 1 में तोड़ा। फिर हमने क्या किया, यहाँ पर इसको अंदर ले गए, इसके साथ भी 1 के साथ भी, ये हुआ। फिर हमने क्या किया, इंटीग्रेशन को अलग कर दिया, यहाँ भी यहाँ भी। और देखो इस टेन स्क्वायर एक्स को तो हम सेक स्क्वायर एक्स माइनस 1 लिख के हल करेंगे, और इस पहले वाले को हम टेन एक्स को अगर हम टी ले लें तो sec square x d x d t हो जाएगा। तो इसको टी लेंगे तो टी स्क्वायर और वो डी टी, और यहाँ इसको हमने ऐसे तोड़ दिया। अब आपको पता है टी स्क्वायर का टी क्यूब बाई 3 और सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स होता है, 1 का एक्स होता है। फिर ये ब्रैकेट हटाया तो ये माइनस ये प्लस हुआ और इस टी की जगह ऊपर से टेन एक्स रख लिया, तो ये हमारा आंसर। तो एक ही के अंदर दो दो पार्ट हैं, समझे। और कितना अच्छा क्वेश्चन है। तब आगे बढ़ते हैं, अगला ये है, इसमें क्या करेंगे, इसको हम एक बार इसके साथ ले जाएंगे, एक बार इसके साथ, दोनों के बट्टे में लेगिए, ठीक है। उससे क्या हुआ कि कुछ हिस्सा कटा होगा साइन स्क्वायर से, साइन स्क्वायर कटा, एक ही साइन बचा, और नीचे कॉस स्क्वायर तो उसको कॉस कॉस लिख लिया है दो बार, इधर कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कटा, एक ही बचा, और नीचे साइन को दो बार लिख लिया। क्यों लिखा, क्योंकि ये साइन बट्टे कॉस टेन हो जाएगा और 1 बट्टे कॉस सेक हो जाएगा, कॉस बट्टे साइन कॉट हो जाएगा और 1 बट्टे साइन कॉसेक हो जाएगा। अब देखो टेन एक्स सेक एक्स का इंटीग्रेशन होता है सेक एक्स, और कॉट एक्स कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉसेक एक्स, तो माइनस आगे प्लस सी। ये शुरू में दिखाए गए हैं कुछ फॉर्मूले, वहाँ पर ध्यान देना, वापस जाके देखो ये है। आगे बढ़ेंगे 18वें में, ये रहा। इसमें क्या करेंगे हम, cos 2x की जगह 2 cos वाला 2 वाला फॉर्मूला लगा देंगे, 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स वाला, क्योंकि इसके बगल में ये है तो ये दोनों कट जाएंगे। अब आसान हो गया, 1 बाई कॉस स्क्वायर एक्स बचा जो कि सेक स्क्वायर एक्स होता है, और सेक स्क्वायर एक्स का तो टेन एक्स होता है, प्लस सी आंसर। समझ रहे हो, प्रैक्टिस करने से बनेगा, ऐसे नहीं होगा। अब यहाँ पर फिर से एक काम किया है, इस 1 की जगह पर ये तो स्टार लगा दिया मैंने ऊपर, यानी इंपॉर्टेंट है। 1 की जगह पर हमने sine square x plus cos square x रखा, क्योंकि इसकी वैल्यू भी 1 होती है। अब हमने इसको एक बार साइन के साथ ले गए, एक बार कॉस के साथ ले गए, तो हुआ क्या, इससे एक साइन कटा, साइन बट्टे कॉस क्यूब, और यहाँ कॉस से कॉस स्क्वायर से कॉस यहाँ कटा, तो यहाँ पर 1 upon sine x cos x। फिर से वही काम, ध्यान दो, इधर पर इसको कॉस से डिवाइड किया ताकि 10 बने, और एक बार मल्टीप्लाई किया, दो काम दिए। आपको ध्यान आ रहा होगा कि उदाहरण में हमने फर्स्ट एक्सरसाइज या सेकेंड एक्सरसाइज के आसपास पे कहीं पर एक क्वेश्चन किया था जहाँ पर ये चीज़ करनी पड़ी थी, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, ये 10 हुआ और ये कॉस स्क्वायर है तो 1 अपॉन कॉस स्क्वायर सेक हुआ। तो देखो ये तो हो गया टेन एक्स अपनी जगह, ये ऊपर आएगा तो सेक स्क्वायर। अब आप टेन एक्स को टी लोगे तो sec square d x d t बन जाएगा।
ठीक है। अब ऐसे यहाँ पर भी साइन के बट्टे में एक साइन कॉस आएगा तो वो तो 10 बनेगा, और जो कॉस स्क्वायर बचा ऊपर आएगा सेक स्क्वायर बचा। अब tan x को टी लो, दोनों जगह काम आ रहा है, sec square x d x d t, t रखा, इसकी जगह dt रखा, इधर टी रखा नीचे और इसकी जगह dt रखा, तो इधर तो टी का टी स्क्वायर बाई 2 हुआ, इधर इसका लॉग टी हो गया, फिर टी की जगह tan x रख दिया तो tan square x by 2 log tan x plus c answer, ठीक है। फिर 20 में चलते हैं, यहाँ भी देखो काट पीट हुई है, अब पता नहीं क्यों हुई, क्यों हुई ये बताता हूँ, ये इसका रीजन जानना जरूरी है, यहाँ ध्यान देना। जब मैं कर रहा होता हूँ तो मैक्सिमम चांस होते हैं कि गलत नहीं करता हूँ, यानी ये मेथड है, लंबी मेथड, इसके आगे भी मैं करके आराम से आंसर निकाल सकता हूँ। बताऊँ मैं इसका आंसर कितना आएगा, tan pi by 4 minus x, हाँ थोड़ा अलग आ रहा है, लेकिन tan pi by इसका एक आंसर ये भी आएगा, tan pi by 4 minus x ये होगा। हाँ फिर इसका अवकलन भी तो करोगे ना, तो log sec pi by 4 minus x आएगा, तो लगभग वैसा ही आ रहा है, थोड़ा सा अलग आ रहा है, वो भी आंसर सही है। तो वो दूसरा तरीका है इसलिए, लेकिन मुझे जो याद आया कि आपके में ये लंबा मेथड है, तो शॉर्ट मेथड दूसरी है। क्या है, इसका होल स्क्वायर ओपन कर लो a plus B का, तो देखो a square plus b square plus 2ab, ये 1 हो जाएगा, ये साइन 2x हो जाएगा। वापस उल्टा कर रहे हैं काम, पहले ऐसा था तो ऊपर आ रहे थे, और ऊपर है तो नीचे आ रहे हैं। फिर देखो नीचे वाले हिस्से को आप टी ले लोगे तो cos sine 2 1 का 0, cos 2x और 2x का 2 dt, 2 फिर यहाँ बट्टे में चला जाएगा, तो cos 2x D इतने की जगह पर dt by 2 आएगा, इसकी जगह टी आएगा, तो 1 बाई टी और dt by 2 आया यहाँ 1 बाई टी, तो 1 log t हो गया इतने का, 2 आगे रहेगा 1 बाई 2, टी की जगह वापस रख दोगे 1 प्लस साइन 2x। अब वापस चाहो तो इसको आप ऐसा भी लिख ही सकते हो इतने का होल स्क्वायर, ठीक है, इसकी जगह sine x plus sine square x plus cos square x लिखो और इसकी जगह पर 2 साइन एक्स कॉस एक्स लिखो, तो वो sine x plus cos x का होल स्क्वायर बन जाएगा। और ये 2 जो होता है लॉग में आगे आ जाता है, पढ़ा होगा आपने क्लास 11 में, ठीक है, तो वो 2 आगे आ जाएगा, तो आगे आएगा तो 2 2 कटेंगे और ये बच जाएगा आंसर, या इतने पे छोड़ दो तो ये भी आंसर। और एक तीसरी मेथड जो मैं बता रहा था वो भी आंसर सही होता, लेकिन हुआ क्या कि वो अभी नहीं है आपके, और मैं चाहता भी नहीं हूँ कि कोई टफ वाली मेथड सीखो। अगला सबसे छोटा क्वेश्चन पूरी प्रश्नावली का, ठीक है, ये है। अब इसको ज़रा एक बार ढूंढना तो आपको इसको करने का एक लंबा वाला तरीका मिलेगा, यानी वो 2 पेज में पहुंचेगा, और देखो यहाँ मैंने 3 लाइन में किया है, तो ये छोटा तरीका है। कॉस एक्स जो है अंदर, इसको अगर मैं साइन में बदल दूंगा, आपको पता है साइन 90 माइनस एक्स जो होता है वो कॉस एक्स होता है, तो कॉस की जगह हमने क्या लिख दिया, sine pi by 2 minus x। इससे क्या हुआ, साइन और साइन इनवर्स कट गया तो यही बचा। अब इसका अवकलन क्या, तो पाई बाई 2 ऐसा ही अंदर 1 होगा उसका एक्स, एक्स का x square by 2 plus c answer. अब ढूंढना इसका लंबा तरीका और देखना कि क्या वो हमें करना चाहिए। तो इसी वजह से कहीं कहीं पर काट पीट हो रही है जो आपको दिख रही होगी, वो इसलिए है कि एक इसकी लंबी मेथड भी है कुछ कुछ। 22वां मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बस यही है समझो इंपोर्टेंट। इसके बाद 23, 24 तो छोटे छोटे हैं। क्यों है इंपोर्टेंट? क्योंकि ये नीचे ऐसा दिया गया है, हमें ऊपर भी कुछ ऐसा बनाना है। तो हमने 1 by sine A minus B से मल्टीप्लाई किया और डिवाइड किया। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोग, इंपोर्टेंट लगा ही लो उसमें, ये बिना कर देखे बार बार नहीं बनेगा। फिर क्या किया हमने, ऊपर ए माइनस बी तो आ गया लेकिन एक्स तो नहीं आया, तो हमने एक्स को एक बार जोड़ दिया, एक बार घटा दिया। फिर मैं इसमें दो ऐसे कॉम्बिनेशन बना रहा हूँ कि एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी बन जाए। तो मैंने क्या किया ना, ये एक्स माइनस बी को तो ये है बीच का हिस्सा लिख दिया, और ये जो लास्ट में ए माइनस एक्स है ना, इसमें से माइनस कॉमन लिया तो ये एक्स माइनस ए बना, तो बन गया। अब ये बना देखो sine x minus y, x की जगह है एक्स माइनस बी, वाई की जगह एक्स माइनस ए, सूत्र लगाया तो इसका होता है फॉर्मूला, एक मिनट, ये क्या बन गया हमें sine x minus y, sine x ये है वाई ये, इसका होता है sine x cos y minus cos x sine y, आपको याद होगा। तो sine x cos y minus cos x sine y लगा दिया। उसके बाद जो ये बट्टे वाला है ये एक बार इसके साथ गया, एक बार इसके साथ गया। जब पहले वाले के ये वाला इसके साथ गया तो क्या हुआ, कॉस एक्स माइनस ए कट गया, तो साइन एक्स माइनस बी और कॉस एक्स माइनस बी बचा और लिख दिया। फिर जब इसके साथ गया ये, तो यहाँ पर कॉस एक्स माइनस, यहाँ पर क्या हुआ, cos x minus b cos x में भी कटा तो ये बचा। अब आपको पता है साइन बट्टे cos tan x minus b होगा, ये टेन एक्स माइनस ए होगा। और आपको पता है टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग सेक एक्स, तो इसका log sec x minus b, इसका log sec x minus a, ठीक है। अब फिर हमें पता है log m minus log n का एक सूत्र होता था, लॉग एम अब बट्टे एन, तो हमने यहाँ लगाया log sec x minus b बट्टे log sec x minus a, ये बट्टे में आ गई। फिर इसको 1 अपॉन कॉस लिख सकते हैं ना, और इसको भी लिख दिया तो ये एक्स माइनस ए ऊपर पहुँच गया, तो ये ऐसा आ गया, और यही हमारा आंसर, इससे आगे आंसर नहीं दिया गया। समझ रहे हो, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हमें 1 upon sine A minus B लेना पड़ता है, भाई इतना ध्यान रखना। अगला 23वां क्वेश्चन ये है, तो हम क्या करेंगे, इसको एक बार इसके बट्टे में, इसको एक बार ये करा रखा है मैंने पीछे, याद आएगा आपको, करोगे जब काटोगे तो 1 अपॉन कॉस, और यहाँ काटोगे कॉस कॉस तो 1 अपॉन साइन, ये हो जाएगा सेक स्क्वायर, ये cos sec square. Sec square x का इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स और कॉस सेक स्क्वायर का होता है माइनस कॉट एक्स, एक माइनस आगे है तो दोनों जुड़ के प्लस हो जाएंगे, ये हमारा आंसर। ये मैंने कराया है, दोबारा से आ गया है, ठीक है, दो बार होगा शायद।
अगला ये है, इसमें आप e की पावर x और x को आप t ले लो, ये t लिया तो आपको पता है गुणा वाला नियम तो आता ही है ना इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन में, अवकलन में। पहला फलन दूसरे का x का 1 हो गया, फिर x दूसरा फलन पहले का e की पावर x का e की पावर x रहता है, dx बराबर dt। ये ऐसा रहा, इस दोनों में से e की पावर x common लिया तो 1 प्लस x dx dt। अब जरा देख लो, ये पूरा हिस्सा dt बन गया और वो t था तो 1 अपॉन कॉस स्क्वायर t आएगा, तो 1 अपॉन कॉस स्क्वायर t और dt हो गया उसकी जगह। ये सेक स्क्वायर टी होगा, ऊपर ऊपर आएगा तो tan t हो जाएगा। इसका इंटीग्रेशन होता है सेक स्क्वायर टी का tan t, और टी की जगह e की पावर x into x रख दोगे प्लस सी आंसर। तो आखिर फाइनली 24 क्वेश्चन कर लिए। तो डरना कुछ है नहीं आप लोगों को, बस ध्यान रखना है चीज़ों को, ठीक है। 34-35 मिनट की हुई है वीडियो, करने में आपको लगभग 1 घंटे से ऊपर लगेगा, ये मैं मानता हूँ, ठीक है। लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी क्योंकि आपने maths ली है, तो maths ली है तो maths के लायक लगो भी, आपको लगना चाहिए, फील तो होना चाहिए ना कि हमने maths लिया भाई, टफ है थोड़ा, मतलब टफ है कहने का मतलब ज़्यादा करना पड़ता है, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, लिखते रहना पड़ता है। टफ तो कुछ है नहीं, आप जानते होगे, जब पढ़ रहे हो तो आपको लग ही रहा होगा, ठीक है। तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी अगर maths से ली है तो। आप ये मत सोचना कि बायो ली है तो उनने मेहनत नहीं करनी है, उन्हें पता है कि उन्हें कितनी मेहनत करनी पड़ रही है। उनको तो पता भी नहीं चलता है कि हमें मेहनत कितनी करनी हो रही है, क्योंकि उनका काम बहुत ज़्यादा होता है। आप लोगों को तो प्रैक्टिस कर रहे हो तो प्रैक्टिस करने के बाद लगता तो है कि हमने सीखा है कुछ, लेकिन वो कितनी बार पढ़ें, कितना लिखते रहें तो वो थक जाते हैं। तो काम तो हर जगह ही है, ऐसा नहीं है कि maths में है तो बायो में नहीं है। अब बायो ली होती तो पता होता आपको, तो इसलिए maths से ली है तो प्रैक्टिस, maths का मतलब प्रैक्टिस होता है और वो प्रैक्टिस आपको करनी है। तभी देख रहे हो एक दिन में 24 क्वेश्चन कर रहे हैं, तो खाली नहीं कर रहे हैं क्योंकि प्रैक्टिस तो करनी है। maths का मतलब प्रैक्टिस होता है और बायो का मतलब आप जानते हो डायग्राम्स होते हैं बहुत ज़्यादा, तो बायो वाले डायग्राम्स की मदद से सीखते हैं, आप लोग प्रैक्टिस से सीख रहे हो यहाँ पर। मतलब प्रैक्टिस वहाँ भी होती है लेकिन यहाँ आपको पता है कि कैसी प्रैक्टिस है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।